हाय गाइस, मैं NS Pandey स्वागत करता हूं अपने चैनल The Roots English में आप सबों का। क्या आप वर्ड्स HC Hardwick के जो वर्ड्स हैं उनको रटते रटते थक गए हैं? हाँ, बिल्कुल थक गए हैं। इस बात को मैं दावे के साथ कर सकता हूं। अगर आप बैंक पीओ, एसएससी या जनरल कंपटीशन के किसी भी एग्जाम के सीजीएल या किसी भी एग्जाम के तैयारी करता है, एस्पिरेंट्स हैं, तो वास्तव में आप रटते रटते थक गए हैं, आपके पास कोई वे नहीं है। अगर आप चाहते हैं किसी वर्ड को न रटें और बिल्कुल ही आसानी वे में, एक आसान रास्ते से, एक सिंपल विधि से जाने, तो इस वीडियो को जरूर देखें। अच्छा, एक बात आप बताइए, क्या आपको अगर स्टोइकल, इनक्रेडिटेबल, इस, इससे ऐसे जैसे वर्ड आपको अगर दिया जाए तो क्या आप एक बार में याद कर पाते हैं? इनको याद करने में आपको बहुत समस्या होती है, मुझे भी हुई थी, सबको होती है। इन सभी शब्द को, इन सभी वर्ड्स को याद करने में बहुत समस्या होती है। तो मैंने आपके लिए एक ऐसा वीडियो बनाया है जिसमें मैं आपको वर्ड तो सिखाऊंगा, लेकिन एक रोमांटिक स्टोरी पर सिखाऊंगा। किसी भी वर्ड्स को हम लोग रोमांटिक स्टोरी पर सीखेंगे, एक कहानी के थ्रू सीखेंगे। अगर आप इस कहानी को दिमाग में बैठा दिए तो आपका HC Hardwick यूं यूं यूं, मैं बोल रहा हूं ना यूं, बिल्कुल ही सिंपल वे में कंप्लीट हो जाएगा। तो प्लीज इस वीडियो पर बने रहिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसी तरीके के वीडियो देखने के लिए मेरे वीडियोस को शेयर जरूर कीजिए ताकि आपका प्यार मुझे मिल सके। आइए मैं इस वीडियो को शुरू करता हूं। यहां पर मैंने हेडिंग दिया है HC Hardwick. सबसे बड़ी बात है कि ये जो वर्ड्स दिए गए हैं, इन वर्ड्स को हमें पढ़ना कैसे है। तो सबसे पहले मैं आपको पढ़ने का तरीका सिखाता हूं, पढ़ने का वे सिखाता हूं कि आखिर इस वर्ड्स को पढ़ना कैसे है और तब याद कैसे करना है। जैसे कि जितने भी इसमें वर्ड्स दिए गए हैं उन सभी वर्ड्स के ऊपर एक अंक दिया गया है, एक नंबर दिया गया है। जो भी वर्ड्स हैं उन वर्ड्स के ऊपर एक नंबर है, जो भी वर्ड्स हैं उन वर्ड्स के ऊपर एक नंबर है, जो भी वर्ड्स हैं उनके ऊपर नंबर है। सभी वर्ड्स को नंबर वाइज डिस्ट्रीब्यूट किया गया है, डिवाइड किया गया है। सभी वर्ड्स को नंबर वाइज डिवाइड किया गया है। जितने भी इसके वर्ड्स हैं सबको नंबर वाइज डिवाइड किया गया है। इसके बाद ये जो नंबर वाइज डिवाइड किया गया है, इसी नंबर के वर्ड का, यही वर्ड इसी नंबर के वर्ड का, जैसे एक नंबर वर्ड जो है हमारा, इसी वर्ड का हिंदी यहां पर लिखा गया है। दो नंबर का जो वर्ड हमारे पास इम्प्लेकेबल, इसी का हिंदी यहां लिखा गया है। तीन नंबर का जो वर्ड है एप्टीट्यूड, इसी का यहां पर हिंदी लिखा गया है। यानी जितने भी वर्ड्स को इंगित किया गया है नंबर के अनुसार, जितने भी वर्ड्स को नंबर के अनुसार इंगित किया गया है, उन सब का हिंदी यहां पर नीचे लिखा गया है। तो तो चलिए कहानी को हम शुरू करते हैं। ऐश्वर्या ने सलमान खान को डिसवेल्ड किया। ऐश्वर्या ने सलमान खान को डिसवेल्ड किया, मतलब डिसवेल्ड का मतलब होता है अस्त व्यस्त किया। मैं डिसवेल्ड बोलूं तो आप बोलेंगे डिसवेल्ड का हिंदी क्या हो जाएगा, तो अस्त व्यस्त किया। और विवेक ओबराय को, और विवेक ओबराय को इम्प्लेकेबल ढंग से, यानी कठोर ढंग से, कठोर तरीके से सताई। और विवेक ओबराय को इम्प्लेकेबल यानी कठोर तरीके से, कठोर ढंग से सताई। अभिषेक बच्चन की एप्टीट्यूड, अभिषेक बच्चन की एप्टीट्यूड का मतलब होता है योग्यता। तो अभिषेक बच्चन की एप्टीट्यूड, अभिषेक बच्चन की योग्यता में ऐश्वर्या की रुचि की, में ऐश्वर्या के रुचि की ऑब्सेशन यानी सनक, उन्माद। ऐश्वर्या के रुचि की ऑब्सेशन का मतलब होता है सनक या उन्माद। इस कदर सवार हुई कि ऐश्वर्या हर सीमा का, ऐश्वर्या हर सीमा का इंक्रोच कर, हर सीमा का इंक्रोच मतलब होता है अतिक्रमण। इंक्रोच का मतलब क्या होता है? अतिक्रमण। हर सीमा का इंक्रोच कर, अतिक्रमण कर उनका ह्यूमिलिएट, इम्यूलिएट लगी, मतलब उनका अनुकरण करने लगी, उनका इम्यूलेट लगी मतलब उनका अनुकरण करने लगी। इसके बाद क्या है, ध्यान देंगे, बिल्कुल ध्यान से समझेंगे इस स्टोरी को। ऐश्वर्या इनआर्टिकुलेट, ऐश्वर्या इनआर्टिकुलेट का मतलब होता है अव्यक्त। ऐश्वर्या इनआर्टिकुलेट का मतलब होता है ऐश्वर्या अव्यक्त तरीके से, अव्यक्त तरीके से अब्सेक्युअस, अब्सेक्युअस इसका मतलब होता है चापलूस। अव्यक्त तरीके से अब्सेक्युअस का मतलब होता है चापलूस। व्यक्ति की तरह अभिषेक से, व्यक्ति की तरह अभिषेक से इंस्क्रूटेबल, इंस्क्रूटेबल व्यक्ति की तरह अभिषेक से इंस्क्रूटेबल का मतलब होता है रहस्यमय, रहस्यमय ढंग से अपना संबंध बनाने लगे। अंततः यह फ्लिपेंट, अंततः यह फ्लिपेंट का मतलब होता है छिछोरा। फ्लिपेंट का मतलब क्या होता है? छिछोरा। अंततः यह फ्लिपेंट मतलब छिछोरा युवक खुद से, यह छिछोरा युवक खुद से रैम्पेंट का मतलब होता है अनियंत्रित, रैम्पेंट मतलब हो जाएगा अनियंत्रित। तो अंततः यह फ्लिपेंट युवक या छिछोरा युवक खुद से रैम्पेंट, खुद से अनियंत्रित हो गया। और सस्टेनेंस मतलब होता है आहार, सस्टेनेंस मतलब होता है आहार को त्याग दिया। सस्टेनेंस
पापा चला घरे।
के बोला होता है?
ये
चल आओ तनी कह दे, आओ तनी जल्दी। <laughs> ऐसा ऐसा लोग बा। कह दे, हम कह दे दो मिनट में होता नहीं जल्दी। अंततः यह फ्लिपेंट युवक, अंततः यह फ्लिपेंट मीन्स होता है छिछोरा, फ्लिपेंट मीन्स होता है छिछोरा। अंततः यह फ्लिपेंट युवक यानी छिछोरा युवक खुद से रैम्पेंट, रैम्पेंट का मतलब होता है अनियंत्रित, खुद से रैम्पेंट यानी अनियंत्रित हो गया। और सस्टेनेंस मतलब होता है आहार, भोजन त्याग दिया। इससे एस्टोइकल स्वभाव की जया, एस्टोइकल का मतलब होता है धैर्यता, एस्टोइकल का मतलब क्या होता है? धैर्यता। एस्टोइकल स्वभाव की जया यानी धैर्यवान स्वभाव की जया बच्चन भी पेट्रीफाइड रह गई, यानी पेट्रीफाइड का मतलब होता है भौचक्का रह गई, पेट्रीफाइड रह गई मतलब भौचक्का रह गई। और प्रोहिबिटिव रुख अपनाई मतलब निषेधात्मक रुख अपनाई, प्रोहिबिटिव रुख, रुख अपनाई यानी निषेधात्मक रुख अपनाई, क्योंकि ऐश्वर्या पर इन्हें क्यूलेम्स था, ऐश्वर्या पर इन्हें क्यूलेम्स का मतलब होता है संदेह था। अंततः पूर्व गलतियों के लिए, अंततः पूर्व गलतियों के लिए कॉन्ट्रीट, कॉन्ट्रीट मतलब होता है, कॉन्ट्रीट का मतलब होता है पश्चातापी। कॉन्ट्रीट मतलब क्या होता है, यहां पर हो जाएगा पश्चातापी। अंततः पूर्व गलतियों के लिए कॉन्ट्रीट यानी पश्चातापी वक्तव्य जारी करने में, पश्चातापी वक्तव्य जारी करने में डेफ्ट मतलब होता है, डेफ्ट का मतलब होता है निपुण, टैलेंटेड। ऐश्वर्या अभिषेक के साथ प्रोपिटियस बंधन, प्रोपिटियस बंधन का मतलब होता है शुभ या मांगलिक बंधन में बंधी। और इस पैनोरामा को और इस परिदृश्य को, इस दृश्य को जया बच्चन को स्वीकारना पड़ा, जया बच्चन को स्वीकारना पड़ा। यानी एक एक वर्ड्स को हम इस कहानी के थ्रू बिल्कुल ही आसान वे से जान सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो जनरल कंपटीशन के जो भी आपके विद्यार्थी हैं, जो आपके अगल-बगल में हैं, उनको जरूर ये वीडियो शेयर करें। और मेरे वीडियो पर बने रहने के लिए, इतना देर तक वीडियो को देखने के लिए आप सबों का प्रेम पूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद। Have nice day.